नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे हरियाणा की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पहली खबर आपको बताता हूँ कि हरियाणा के लोगों को बड़ा झटका, क्योंकि हरियाणा सरकार है जो खट्टर सरकार, उन्होंने कुछ दिन पहले ये ऐलान किया था कि हरियाणा के अंदर जो प्राइवेट सेक्टर वहाँ भी अब 75% रिजर्वेशन होगी हरियाणा के लोगों के लिए, मतलब 75% आरक्षित कर दी जाएंगी जिन पर हरियाणा के लोगों को लिया जाएगा। लेकिन इसके चलते प्राइवेट कंपनी उन्होंने हाई कोर्ट में दाखिल किया था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, तो इसके चलते हाई कोर्ट ने इस जो खट्टर सरकार ने जो कहा था, इसके चलते हाई कोर्ट ने ये कहा है कि अभी इस बात पर कोई निर्णय नहीं होगा। मतलब अभी सरकार प्राइवेट कंपनियों पे नहीं थोप सकती कि 75% जो लोग हैं वो हरियाणा के ही हो। मतलब एक तरीके से जो ये अनाउंसमेंट की गई थी इस पे हाई कोर्ट ने इस पे रोक लगा दी है। ये बड़ा झटका है हरियाणा के लोगों के लिए। दूसरी बड़ी खबर, एक ही परिवार के 8 लोग हुए घायल। आपको बता देता हूँ कि झज्जर के अंदर रेवाड़ी जो रोहतक हाईवे उसके ऊपर एक ही परिवार के लोग क्रूजर गाड़ी के अंदर जा रहे थे और कैंटर से उनकी भिड़त हो गई। इसमें 8 लोग घायल हो गए और 4 लोगों की जो हालत है वो काफ़ी गंभीर है, जो उनको पीजीआई रोहतक रेफर कर दिया गया। इसके बाद पुलिस को मामला बताया गया, पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जो कैंटर चालक है उसके खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दी है। इसके बाद करनाल में एक व्यक्ति की मौत। करनाल के अंदर बात करें तो 64 नए कोरोना केस आए हैं, लेकिन अच्छी बात यह कि 99 लोग ठीक होकर अपने घर वापस गए, जो एक अच्छी खबर है। हालांकि 781 अभी एक्टिव केस है करनाल के अंदर और एक व्यक्ति की मौत भी हुई है कोरोना के कारण। अगली अच्छी खबर है, 82 पदों पर निकली भर्ती। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर बनने का मौका मिला है सभी को जो भी इसके लिए एलिजिबल है। आपको बता देता हूँ कि 82 पदों पर ये भर्ती निकली है और इसकी जो फीस है बॉयज़ के लिए जो जनरल कैटेगरी उनकी 2000 है और लड़कियों के लिए 1000 रुपये, एस सी, बी सी और ई डब्ल्यू एस के जो बच्चे हैं उनके लिए 500 है। तो आप देख सकते हैं इनकी ऑफिशियल साइट पे जाके कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर 82 पदों पर ये भर्ती निकली है। इस वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी पता चले इस भर्ती के बारे में। इसके बाद आज की आखिरी खबर, आखिरी खबर ये कि हरियाणा के कुछ जगह पर आज अंधेरा छा गया था 3-4 बजे के आसपास और रोहतक के अंदर बारिश भी हुई थी और, और भी काफ़ी जगह जहाँ पर बारिश हुई थी। और मैं बता देता हूँ आपको कि बारिश के आसार अभी 1-2 दिन और बने रहेंगे और शीतलहर भी चलेगी। हरियाणा की बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको हरियाणा की बड़ी खबरें इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।